Hello dosto, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Notebook में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Railway Ntpc 2016 में पूछे गए क्वेश्चंस का सेट थ्री। और अगर आपने अभी तक सेट वन और टू नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देखिए। मैंने दोनों वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में दे दी है। और दोस्तों, चाहे तो आप इन क्लासेस को टेस्ट की तरह भी देख सकते हैं और अपना स्कोर comment box में कर सकते हैं। मैं हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको बताऊंगा, तो आप वीडियोस को ध्यान से देखें, ठीक है। और दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सभी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन जो अभी हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे, ये क्वेश्चन 28 मार्च 2016 के शिफ्ट थ्री में पूछे गए थे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, जीवन की मूलभूत इकाई किसे कहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, कोशिका। कोशिका को जीवन की मूलभूत इकाई कहते हैं। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने सन 1665 ईस्वी में की थी, ठीक है। और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है कि कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं, ठीक है। और दोस्तों, वर्ल्ड में जो सबसे बड़ा सेल है वो ऑस्ट्रिच यानी कि शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है, ठीक है। वर्ल्ड में सबसे बड़ी सेल ऑस्ट्रिच एग की होती है, ठीक है। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों, हमारा सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्रयुक्त है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, चिकनी मिट्टी, ठीक है। दिए गए ऑप्शंस में से जो चिकनी मिट्टी है यह न्यूनतम छिद्रयुक्त है। न्यूनतम छिद्रयुक्त कहने का मतलब है कि कौन से मिट्टी के पार्टिकल्स के बीच में मिनिमम गैप है। दोस्तों, आप चारों तरह की मिट्टी को स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इनमें से जो चिकनी मिट्टी है इनके ही पार्टिकल्स के बीच में मिनिमम गैप है, ठीक है। और जो चिकनी मिट्टी है इसका यूज़ मूर्तियाँ बनाने में की जाती है। और दोस्तों, जो मिट्टी है उसके अध्ययन को पैडोलॉजी कहते हैं, ठीक है। और एक होती है काली मिट्टी, इसका यूज़ कपास की खेती में किया जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं कि किस मिट्टी का यूज़ कपास की खेती में की जाती है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने बता दिया आपको। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, 2015 में मिस यूनिवर्स खिताब किसने जीती थी? तो दोस्तों, ये क्वेश्चन उस साल करेंट अफेयर्स के रूप में पूछा गया था और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, पिया वुर्चबेक। पिया वुर्चबेक को 2015 में मिस यूनिवर्स का खिताब मिला था। और दोस्तों, जो 2019 है इसमें जोजीबिनी तुंजी को मिस यूनिवर्स का खिताब मिला है, जो कि साउथ अफ्रीका कंट्री से हैं, ठीक है। और जो मिस यूनिवर्स टाइटल है यह यूएसए द्वारा 1952 से दिया जा रहा है, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
तो क्वेश्चन है, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी विष्णुगुप्त। चाणक्य का एक अन्य नाम विष्णुगुप्त कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और जो चाणक्य थे यह चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में थे, ठीक है। और जो चंद्रगुप्त मौर्य थे इन्होंने ही मौर्य वंश की स्थापना की थी, ठीक है। और चाणक्य ने एक पुस्तक अर्थशास्त्र की रचना की थी, ठीक है। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय ने सन 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, ठीक है। और एक अन्य समाज है प्रार्थना समाज, ये भी बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसकी स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने की थी, ठीक है। और दोस्तों जो महात्मा गांधी है इन्होंने हरिजन सेवक समाज या हरिजन सेवक संघ की स्थापना 1932 में की थी, ठीक है। और जो दयानंद सरस्वती है इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी कृष्णा नदी। कृष्णा नदी महाबलेश्वर के पश्चिमी घाट से निकलती है जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। और अदर ऑप्शन को देखें तो जो दामोदर नदी है यह झारखंड राज्य के छोटा नागपुर पठार से निकलती है। और जो सोन नदी है यह अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जानकी नाथ बोस। सुभाष चंद्र बोस के पिता जानकी नाथ बोस थे। सुभाष चंद्र बोस का जन्म ओडिशा राज्य के कटक शहर में हुआ था, ठीक है। और इन्होंने सन 1939 में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी और इन्होंने जय हिंद और दिल्ली चलो जैसे नारे दिए थे। और इनकी मृत्यु 1945 में वायुयान में दुर्घटना के दौरान हो गई थी, ठीक है। परंतु इसका अभी तक कोई प्रमाण नहीं मिला है, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने प्राप्त किया? ठीक है, ये क्वेश्चन भी दोस्तों उस समय करंट अफेयर्स के रूप में पूछे गए थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गुरुचरण सिंह। गुरुचरण सिंह को 2015 में मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य अवार्ड मिला था। और दोस्तों ये जो द्रोणाचार्य अवार्ड है यह 1985 से जो स्पोर्ट्स होते हैं उनके ट्रेनर या फिर कोच को दिया जाता है, ठीक है। और इसमें ट्रेनर को पाँच लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक नोबेल धातु है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी चांदी। चांदी एक नोबल धातु है। दोस्तों टोटल नौ नोबल धातु होती हैं, जैसे आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल हैं gold, platinum, mercury, silver etcetera, ठीक है। और दोस्तों नोबल धातु कहने का अर्थ है कि ये मेटल्स कोरोजन और ऑक्सीडेशन जैसे प्रोसेस को रेजिस्ट करते हैं। इसका मतलब है कि कोरोजन और ऑक्सीडेशन मेटल में होने नहीं देते हैं, तो वैसे मेटल्स को नोबल धातु कहा जाता है, ठीक है। और दोस्तों एक होता है नोबल गैस, ठीक है। टोटल छः नोबल गैस होते हैं, जैसे कि हीलियम, नियॉन, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और दोस्तों नोबल गैस कहने का मतलब है कि ये गैसेस किसी भी अदर गैसेस या किसी भी केमिकल से कोई भी रिएक्शन नहीं करती है, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों, ये जो लोहा है इसका एटॉमिक नंबर 26 होता है और चांदी का 47, एल्युमिनियम का 13 और दोस्तों जो कांस्य है यह कॉपर और टिन का मिश्रण होता है, क्योंकि दोस्तों कई बार एग्ज़ाम में एटॉमिक नंबर भी पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 2015 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी उस साल करंट अफेयर्स के रूप में पूछे गए थे। तो इसका राइट आंसर है option B Big Hero. Big Hero का पार्ट सिक्स ने सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म का अवार्ड जीता था, ठीक है। और इस साल 2020 में फिल्म पैरासाइट को बेस्ट मूवी का अवार्ड दिया गया है। और दोस्तों जो ऑस्कर अवार्ड है यह सन 1929 से यूएसए द्वारा दिया जा रहा है और ऑस्कर अवार्ड फिल्म क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटैनिक किस देश का था? तो इसका राइट आंसर है option C Great Britain. Titanic जहाज ग्रेट ब्रिटेन का था। दोस्तों 1912 में इंग्लैंड से न्यूयॉर्क जाने के दौरान नॉर्थ अटलांटिक ओशन में टाइटैनिक जहाज डूब गया था, ठीक है। और इसमें लगभग 1500 लोगों की मृत्यु हो गई थी। और बाद में इससे रिलेटेड एक मूवी भी आई थी जिसका नाम भी टाइटैनिक था, वो 1997 में रिलीज़ की गई थी। ठीक है, चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, प्रशांत महासागर। मरियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर में स्थित है, या जिसे हम पैसिफिक ओशन भी कहते हैं। ठीक है, और दोस्तों जो मरियाना ट्रेंच है यह अर्थ का डीपेस्ट पॉइंट है, मतलब सबसे ज़्यादा गहराई वाला जगह है। ठीक है, और इसकी गहराई लगभग 11,022 मीटर की है। ठीक है, और इसी तरह दोस्तों जो सबसे हाईएस्ट पॉइंट है अर्थ में वो माउंट एवरेस्ट है। ठीक है, जिसकी ऊंचाई लगभग 8848 मीटर है और ये नेपाल देश में स्थित है। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, स्टेप्स। स्टेप्स मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है और ये कान की हड्डी है। ठीक है, और इसी प्रकार जो फीमर है यह मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है जो कि थाई में पाई जाती है, जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। ठीक है, और हमारे शरीर में टोटल 206 हड्डियाँ होती है, परंतु ये जन्म के समय लगभग 300 से 350 होती है। ठीक है, और दोस्तों हड्डियों से रिलेटेड दो क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं कि जो बोन से बोन का कनेक्शन है वो लिगामेंट के द्वारा होता है। ठीक है, और जो बोन टू मसल का कनेक्शन है वो टेंडन के द्वारा होता है। और दोस्तों हड्डियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। चलिए दोस्तों देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, हमिंग बर्ड। दोस्तों जो हमिंग बर्ड है यह पीछे की ओर उड़ता है। ठीक है, और यह एक एकमात्र पक्षी है जो कि पीछे की ओर उड़ता है। और दोस्तों जो हमिंग बर्ड है यह वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट बर्ड है, यानी कि सबसे छोटा बर्ड है हमिंग बर्ड। ठीक है, और दोस्तों इसी प्रकार जो ऑस्ट्रिच होता है या जिसे हम शुतुरमुर्ग कहते हैं, यह सबसे बड़ा बर्ड है। ठीक है, ऑस्ट्रिच जो है यह सबसे बड़ा बर्ड है। और दोस्तों जो कीवी है यह न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी है। ठीक है, और इसी तरह जो भारत का राष्ट्रीय पक्षी है वो मोर है। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, नीला। ऑक्टोपस के खून का रंग नीला होता है। और दोस्तों जो ऑक्टोपस है यह मोलस्का फाइलम का सदस्य है। ठीक है, और दोस्तों ऑक्टोपस के बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में भी कुछ बातें जान लेते हैं। ऑक्टोपस में टोटल तीन हार्ट, नाइन ब्रेन्स और एट आर्म्स होते हैं, ठीक है, जैसा कि दोस्तों आप पिक्चर में देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सिडनी। सिडनी जो है यह ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर है। यहाँ पर एक किलोमीटर स्क्वायर एरिया में लगभग पंद्रह हज़ार लोग रहते हैं, ठीक है दोस्तों, इसीलिए यह ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर है। और दोस्तों जो ऑस्ट्रेलिया है यह वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है, ठीक है, और ये एक एकमात्र कॉन्टिनेंट है जहाँ पे कोई भी वॉल्केनो यानी कि कोई भी ज्वालामुखी नहीं स्थित है, ठीक है। और दोस्तों आप पिक्चर में देख सकते हैं कि जो फेमस बिल्डिंग ओपेरा हाउस है यह भी ऑस्ट्रेलिया में ही स्थित है, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बेंगलोर। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर में स्थित है। और दोस्तों बेंगलोर में ही इसरो का भी हेडक्वार्टर है जिसका स्थापना 1969 में हुआ था, ठीक है। और दोस्तों अदर ऑप्शन को देखें तो जो कानपुर है यहाँ भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान है, ठीक है। और दोस्तों चेन्नई में केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान है, चमड़ा यानी कि लेदर, ठीक है, लेदर अनुसंधान है चेन्नई में, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेल में से हटा दिया गया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बेसबॉल। दोस्तों बेसबॉल को सन 2008 में ओलंपिक खेलों से हटा दिया गया था, ठीक है, परंतु 2021 के ओलंपिक खेल जो कि टोक्यो में आयोजित किए जाने हैं उसमें इसे फिर से वापस जोड़ लिया गया है, ठीक है। और दोस्तों जो बेसबॉल है यह यूएसए का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है। तो क्वेश्चन है, कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का क्या तात्पर्य है? तो इसका राइट आंसर है option B local area network. LAN का अर्थ होता है लोकल एरिया नेटवर्क। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि टोटल तीन चीज़ें होती हैं, लैन, मैन और वैन, ठीक है। इसे एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। यदि किसी घर में बहुत सारे कंप्यूटर्स के बीच में कनेक्शन है तो उसे लैन कहा जाएगा, ठीक है। और यदि किसी इलाके में बहुत सारे घर हैं और उनके बीच में कंप्यूटर्स का जो रिलेशन है उसे मैन कहा जाएगा। और दोस्तों जब बहुत सारे इलाके हैं और उनके बीच में जब कंप्यूटर्स का रिलेशन होगा इलाकों के बीच में, तो उसे वैन कहा जाएगा। ठीक है, मैन यानी कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वैन यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क। ठीक है, चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग की जाने वाले रासायनिक प्रतीकों की उपयोग विधि किसने तैयार की थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बर्जीलियस। बर्जीलियस ने ही सन 1813 में रासायनिक प्रतीकों की खोज की थी। रासायनिक प्रतीक कहने का अर्थ है दोस्तों, हम लोग जो पीरियोडिक टेबल में आयरन को Fe के रूप में, ऑक्सीजन को O के रूप में, कार्बन को C के रूप में देखते हैं, इसकी खोज बर्जीलियस ने ही की थी। ठीक है, और दोस्तों अदर ऑप्शन को देखें तो जो लुई पास्चर है, इन्होंने रेबीज़ के टीके की खोज की थी। ठीक है, और दोस्तों जो लास्ट ऑप्शन है जॉन डाल्टन, इन्होंने सन 1808 में एटम की खोज की थी। ठीक है, चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, पृथ्वी की जलचक्र किसके द्वारा संचालित होती है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सूर्य। पृथ्वी की जो जलचक्र है वो सूर्य द्वारा ही संचालित की जाती है। दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि इस प्रोसेस में क्या होता है। इस प्रोसेस में नदी और समुद्र का जल इवेपोरेशन प्रोसेस द्वारा एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं। ठीक है, और वहाँ से फिर कंडेंस होके क्लाउड्स यानी कि बादल बन जाते हैं और फिर बादल से बारिश के रूप में पानी धरती पर वापस आ जाता है। ठीक है, तो इस प्रोसेस को ही वाटर साइकिल या जल चक्र कहा जाता है। और इसके अलावा दोस्तों जो पृथ्वी है वो अपने एक्सिस पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। ठीक है, चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी देहरादून। ओएनजीसी का हेडक्वार्टर देहरादून में स्थित है। परंतु दोस्तों इस क्वेश्चन में ध्यान देने वाली बात है कि अभी वर्तमान में ओएनजीसी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। ठीक है, क्योंकि दोस्तों ये क्वेश्चन 2015-16 में पूछे गए थे, तो वर्तमान में 2018 में ओएनजीसी का मुख्यालय को नई दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया है। ठीक है, तो अब ओएनजीसी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, इसको याद रखिएगा। और दोस्तों जो भेल है यानी कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, इसका हेडक्वार्टर भी नई दिल्ली में स्थित है। ठीक है, और दोस्तों एक होता है आईओसी यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, इसका हेडक्वार्टर भी नई दिल्ली में ही स्थित है। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है option B badminton. Thomas cup का संबंध बैडमिंटन स्पोर्ट्स से है। और इसके अलावा दोस्तों नारंग कप और चड्डा कप, इन दोनों का संबंध भी बैडमिंटन स्पोर्ट्स से ही है, ठीक है। और दोस्तों जो डेविस कप है, वाइट मैन कप, इनका संबंध टेनिस स्पोर्ट्स से है। और दोस्तों जो हॉकी है, इससे रिलेटेड कप जो है वो बैटन कप, आगा खां कप और रंगास्वामी कप है। तो ये सभी क्वेश्चंस आप याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, परमाणु संलयन, या जिसे हम न्यूक्लियर फ्यूज़न भी कहते हैं। दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि इस प्रोसेस में क्या होता है, दो हाइड्रोजन एटम्स आपस में फ्यूज़ करके एक हीलियम एटम बनाते हैं और इस प्रोसेस में जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है, इसी प्रोसेस द्वारा सूर्य में एनर्जी प्रोड्यूस होती है, ठीक है। दोस्तों इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और बनता है कि जो सूर्य का सेंटर पार्ट है या जिसे हम कोर कहते हैं, वहाँ का टेम्परेचर लगभग 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। और सन का जो आउटर सरफेस है, जिसे हम क्रोमोस्फीयर कहते हैं, वहाँ का टेम्परेचर लगभग 5500 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, चंडीगढ़। चंडीगढ़ वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है। इसे सन 1966 में प्लान करके बनाया गया था। और दोस्तों जो चंडीगढ़ है यह पंजाब की राजधानी है, ठीक है। और इसके साथ ही चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी भी है, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश। और हमारे देश में वर्तमान में टोटल आठ यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, सबसे बड़ा स्तनपायी यानी कि बिगेस्ट मैमल कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है option C, blue whale. Blue whale world का सबसे बड़ा मैमल है। परंतु दोस्तों एक क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा कि जो ब्लू व्हेल है यह वाटर में रहने वाला बिगेस्ट मैमल है, ठीक है। ये तो समुद्र में रहता है। और दोस्तों जो अफ्रीकी हाथी है यह लैंड पर रहने वाला बिगेस्ट मैमल है, ठीक है। दोनों क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा। जो अफ्रीकी हाथी है यह लैंड पे रहने वाला बिगेस्ट मैमल है, ठीक है। और दोस्तों जो सबसे छोटा मैमल है वो बम्बल बी बैट है, ये एक बैट की प्रजाति है, ठीक है दोस्तों। और जो मैमल्स है इनके ग्रुप में नॉर्मली बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, परंतु एकमात्र जो पशु है बकरी, उसका टेम्परेचर मैमल में सबसे ज़्यादा 39 डिग्री सेल्सियस होता है। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, शब्द इक्विनॉक्स क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, दिन और रात एक समान अवधि के, यानी कि इक्विनॉक्स में दिन और रात एक समान अवधि के होते हैं। दोस्तों इसमें क्या होता है, जो हमारा अर्थ का सेंटर लाइन है या जिसे हम भूमध्य रेखा या इक्वेटर भी कहते हैं, जब सन की रे इक्वेटर पर पड़ती है तो उस टाइम इक्विनॉक्स वाली स्थिति बनती है। और ऐसा एक साल में सिर्फ दो बार होता है, एक 20 मार्च को और दूसरा 23 सितंबर को, ठीक है। और दोस्तों ये बनने का रीज़न है कि पृथ्वी जो है वो अपने अक्ष पर 23 डिग्री झुकी हुई है, जिसके कारण जब यह दूसरी तरफ 23 डिग्री झुकती है तो यह एक कंडीशन आती है जब इक्विनॉक्स बनता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किसने परिभाषित किया था? तो इसका राइट आंसर है option A Arthur Tansley. Arthur Tansley ने ही इकोसिस्टम को डिफाइन किया था, ठीक है। और दोस्तों जो चार्ल्स डार्विन है, इन्होंने विकास का सिद्धांत यानी कि थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन दिया था, ठीक है। और दोस्तों मानव विकास के स्टडी को एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं, ठीक है। मानव विकास के स्टडी को एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए आर्थर ट्रांसले, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, दुनिया भर में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी स्पेनिश। दुनिया में सबसे ज़्यादा दूसरे नंबर पर स्पेनिश भाषा बोली जाती है और पहले नंबर पर चाइनीज़ लैंग्वेज बोली जाती है, ठीक है। और दोस्तों जो इंग्लिश है यह तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बोली जाती है और हिंदी जो कि भारत की राष्ट्रभाषा है यह चौथे नंबर पर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बोली जाती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी स्पेनिश। चलिए देखते हैं दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो दोस्तों अभी हमने पिछले ही क्वेश्चन में इसके बारे में डिस्कस किया कि जो चार्ल्स डार्विन थे इन्होंने ही विकास का सिद्धांत यानी कि थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट दिया था, ठीक है। और दोस्तों अदर ऑप्शन को देखें तो जो अल्बर्ट आइंस्टाइन है इन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी यानी कि सापेक्षता का सिद्धांत दिया था, जिसमें कि E equal to M C square को दर्शाया गया था, जिसमें कि जो E है यह एनर्जी को डिनोट करता है, M मास को डिनोट करता है और C जो है यह स्पीड ऑफ लाइट को डिनोट करता है, ठीक है। और दोस्तों जो लास्ट ऑप्शन है आइजैक न्यूटन, इन्होंने थ्री लॉज ऑफ मोशन दिए थे। जो गति के तीन नियम हैं वो आइजैक न्यूटन द्वारा ही दिए गए थे। और दोस्तों जो ग्रेविटेशनल फोर्स है या जिसे हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं वो भी आइजैक न्यूटन द्वारा ही दिया गया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए चार्ल्स डार्विन, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है लाइट पेन क्या है? तो इसका राइट आंसर है option B input device. Light pen एक इनपुट डिवाइस है, जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और इसके अलावा जो कीबोर्ड है, माउस है, वेब कैमरा है, ये सब भी इनपुट डिवाइस है, ठीक है। और इसी प्रकार कुछ आउटपुट डिवाइस के बारे में भी बात कर लेते हैं, जैसे कि स्पीकर, मॉनिटर जो कि हमारी स्क्रीन होती है कंप्यूटर की, वो प्रिंटर, ये सब आउटपुट डिवाइस के एग्जाम्पल है, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है रियाल किस देश की मुद्रा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ब्राज़ील। रियाल जो है ये ब्राज़ील की मुद्रा है। इसके अलावा दोस्तों जो रियाल है यह कतर, ईरान, सऊदी अरब, इन सब की भी करेंसी है। और जो चीन है इसकी करेंसी युआन है। और इसी प्रकार जो क्यूबा है इसकी करेंसी पैसो है, ठीक है। और ऑस्ट्रिया की करेंसी यूरो है, ठीक है। इन सभी क्वेश्चंस को भी आप याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी ब्राज़ील। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी न्यूट्रलाइजेशन। न्यूट्रलाइजेशन एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। दोस्तों इसमें क्या होता है कि एसिड और बेस को मिलाकर वाटर और सॉल्ट बनाया जाता है। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर एग्जांपल के तौर पर देख सकते हैं कि HCl एक एसिड है और NaOH एक बेस है। इन दोनों को रिएक्ट करके वाटर H2O और NaCl जो कि सॉल्ट है बनाया जा रहा है, ठीक है। और दोस्तों जो सब्लिमेशन है इस प्रोसेस में जो सॉलिड है वो डायरेक्ट गैस में चेंज हो जाती है, लिक्विड स्टेट में नहीं आती है, ठीक है। इसके एग्जांपल है ड्राई आइस या जिसे हम सॉलिड CO2 भी कहते हैं, ठीक है। सॉलिड CO2 क्या करता है दोस्तों, अगर आप इसे गैस से लिक्विड में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो नहीं होगा, गैस से सीधा सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होगा, ठीक है। और उसी तरह सॉलिड से गैस स्टेट में आएगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर था न्यूट्रलाइजेशन। चलिए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी देविका रानी। देविका रानी को सन 1969 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और दोस्तों जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है यह भारतीय सिनेमा में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है, ठीक है। और जो दादा साहब फाल्के हैं यह एक महान डायरेक्टर थे, इन्हीं की याद में दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया जाता है। तो दोस्तों जो पृथ्वीराज कपूर है इन्हें 1971 में दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया था, ठीक है। और लता मंगेशकर जी को 1989 में, और जो सत्यजीत राय है इन्हें 1984 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी देविका रानी। चलिए देखते हैं दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम बनाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी जाइलम। पौधे जाइलम के द्वारा ही पानी और खनिज को अपने बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में पहुंचाते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और दोस्तों जो फ्लोएम है इनके द्वारा पौधे अपने शरीर में भोजन को डिफरेंट पार्ट्स में पहुंचाते हैं, ठीक है। और दोस्तों जो पत्ती वाला पार्ट है इसमें ही पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं और पत्ते अपना भोजन तैयार फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण प्रोसेस द्वारा तैयार करते हैं। इस प्रोसेस में क्या होता है कि पौधे सनलाइट से एनर्जी लेकर और एटमॉस्फेयर से CO2 और वाटर लेकर फोटोसिंथेसिस प्रोसेस द्वारा भोजन तैयार करते हैं और लास्ट में ऑक्सीजन गैस को रिलीज़ करते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी जाइलम। तो दोस्तों आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम सेट फोर को डिस्कस करेंगे, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक सेट वन और टू नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में है। और अगर आपको क्लास से रिलेटेड कोई डाउट है तो comment box में ज़रूर लिखें, ठीक है। और I hope दोस्तों वीडियोस में पिक्चर्स के थ्रू आप लोगों को क्वेश्चंस अच्छे से क्लियर हो रही होंगी और डिस्कस करके हम कई क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सभी आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.